Petvet Town में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Restobal के बारे में। दोस्तों Restobal है पशुओं में कब कब देनी चाहिए, कितनी मात्रा में देनी चाहिए और पशुओं को देने से इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों इन सभी प्रकार की बातों के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों Restobal है आयुर्वेद कंपनी का प्रोडक्ट है, एक तरह से ओरली आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन में बनी हुई एक तरह से मेडिसिन है। और दोस्तों इसके कंपोजिशन की जहाँ तक बात करते हैं तो इसके अंदर तुलसी है, अश्वगंधा है, मुलेठी है, गोखरू है, शतावरी है, शिलाजीत है, आंवला है, आम की छाल है। इस तरह से ये आयुर्वेदिक प्रिपरेशन में दोस्तों ये बनी हुई है। अगर दोस्तों इसकी बात करते हैं कि ये काम क्या करती है, दोस्तों एक तो ये हर्बल इम्यूनोमोडुलेटर का काम करती है, पशुओं में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने का काम करती है, एंटी स्ट्रेसर और रेजुवेटर का दोस्तों काम करती है। एंटी स्ट्रेसर का मतलब है तनाव से मुक्त करना और रेजुवेटर का मतलब है एक तरह से नव ऊर्जा प्रदान करना, पशु में एनर्जी प्रदान करने का भी दोस्तों काम करती है। अगर दोस्तों अपन ऑल ओवर बात करें कि ये पशु में कब कब दे सकते हैं, दोस्तों Restobal लिक्विड का उपयोग ज़्यादातर पशुओं में एंटी स्ट्रेसर के रूप में किया जाता है, पशुओं को तनाव से मुक्त रखने के लिए किया जाता है। और दोस्तों अगर पशु स्ट्रेस में आ जाता है तो पशु के प्रोडक्शन पे काफ़ी असर पड़ता है, पशु की हेल्थ पे काफ़ी असर पड़ता है। तो दोस्तों उस कंडीशन में इसको दिया जाता है। पशुओं में स्ट्रेस में आने के बहुत से कारण हो सकते हैं। अचानक से मौसम में बदलाव है, गर्मी ज़्यादा हो गई है, सर्दी ज़्यादा हो गई है, या पशु को ट्रांसपोर्टेशन किया है, एक जगह से दूसरी जगह पशु को ले जाया गया है, तो दोस्तों उसी कारण से भी पशु स्ट्रेस में आ सकता है। पशु वैक्सीनेशन के बाद भी पशु स्ट्रेस में आ सकता है, पशु को ब्याने के बाद भी क्या है कि पशु स्ट्रेस में आ सकता है, किसी बीमारी के कारण भी पशु में दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों ज़्यादातर पशु जहाँ स्ट्रेस में आते हैं उस कंडीशन में दिया जाता है। और ज़्यादातर जो पशु स्ट्रेस में आते हैं वो गर्मियों के दिनों में। गर्मियों के दिनों में क्या होता है कि पशु स्ट्रेस में आ जाते हैं, पशु को गर्मी ज़्यादा महसूस होती है और पशु में पेंटिंग के केसेस, हाँफने के केसेस ये पशु में अपने को दिखाई देते हैं। तो दोस्तों वहाँ पे अपन पशुओं को स्ट्रेस से मुक्त रखने के लिए अपन ये दे सकते हैं। और दोस्तों दुधारू एनिमल ज़्यादातर क्या करते हैं कि जैसे ही पशु स्ट्रेस में आया, स्ट्रेस में आते ही जो एनिमल है दूध कम कर जाता है। तो दोस्तों स्ट्रेस के कारण अगर पशु का दूध कम हुआ है, प्रोडक्शन लेवल डाउन हुआ है, तो दोस्तों इस सिरप का उपयोग, इस लिक्विड का उपयोग किया जा सकता है। और दोस्तों पशु में क्या समस्या रहती है कि पशु अगर बीमार होता है, पशु का ट्रीटमेंट चल रहा है, तो दोस्तों वहाँ पे स्पोर्ट थेरेपी के तौर पर अपन दे सकते हैं। क्योंकि दोस्तों Restobal लिक्विड है पशु में इम्यूनोमोडुलेटर का काम करती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने का काम करती है, तो वहाँ पे अपन किसी भी डिजीज़ में स्पोर्ट थेरेपी के तौर पर अपन साथ में दिला सकते हैं। और दोस्तों ब्रीडिंग पर्पज़ से जो एनिमल पाले जा रहे हैं उनको अपन क्रॉस में यूज़ ले रहे हैं, तो दोस्तों वहाँ पे फर्टिलिटी में सुधार लाने के लिए भी अपन पशुओं में ये पिला सकते हैं, मेल एनिमल्स में पिला सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जहाँ ब्रीडिंग पर्पज़ से अपन एनिमल पाल रहे हैं तो वहाँ पे भी ये क्या है कि जब ब्रीडिंग का समय होता है, जब क्रॉस करने का समय होता है, उस दौरान भी पशु जो है स्ट्रेस में आ जाता है कभी ना कभी। तो दोस्तों ब्रीडिंग पर्पज़ से जो एनिमल पाले जा रहे हैं उनको भी इसको पिलाया जा सकता है, क्योंकि ये फर्टिलिटी में सुधार लाता है।
तो दोस्तों Restobal है एक तरह से हर्बल इम्यूनोमोडुलेटर का काम करती है, एंटी स्ट्रेसर का काम करती है, रेजुवेटर का काम करती है। तो अपन दोस्तों पशुओं में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए दे सकते हैं, पशु को स्ट्रेस से मुक्त करने के लिए अपन दे सकते हैं और पशु का एनर्जी लेवल डाउन है तो दोस्तों वहाँ पशुओं में नव ऊर्जा प्रदान करने का भी दोस्तों ये Restobal जो लिक्विड है काम करता है। दोस्तों अब बात करते हैं इसकी डोज कितनी देनी चाहिए अपने को। तो दोस्तों जहाँ तक गाय भैंस की बात करते हैं, हॉर्स की बात करते हैं, तो वहाँ पे अपन सौ एम एल डेली दे सकते हैं। पचास एम एल सुबह देवें, पचास एम एल शाम को देवें। और दोस्तों जहाँ तक बछड़े की बात आती है, बछड़ियों को देने की बात आती है या घोड़े के जो हाँ, जो बच्चा है, बछेरा या बछेरी है, उसको देने की बात आती है, तो दोस्तों वहाँ पे अपन पंद्रह से पच्चीस एम एल तक दिन में दो बार दे सकते हैं। और दोस्तों शीप एंड गोट में अगर देने की बात आती है तो वहाँ पे अपन दस से बीस एम एल दिन में दो बार दे सकते हैं। अब दोस्तों अपने को ये भी जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि अपने को कितने दिन तक लगातार अपन दे सकते हैं। तो दोस्तों Restobal लिक्विड का उपयोग 10 से 15 दिन तक लगातार इसको दिया जा सकता है। और दोस्तों एक बार जब भी आप देवें तो अपने जो नियरेस्ट वेटनरी डॉक्टर है उनसे परामर्श ज़रूर लेवें, उनके परामर्श के अनुसार इसका उपयोग करें। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।